दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका Uttarakhand GK very easy tricks में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttarakhand GK test series part eight, जो कि आपके उत्तराखंड के सभी एग्जाम्स Vdo, VPDO, ARO, सहायक समाज कल्याण अधिकारी के साथ साथ सभी आठ सौ चौवन पदों हेतु तथा कनिष्ठ सहायक के सात सौ इक्यावन पदों हेतु तथा उत्तराखंड में जितने भी Other Exams होते हैं यूके ट्रिपल सी और यूकेपीएससी के द्वारा जो कराए जाते हैं, आबकारी प्रवर्तन सिपाही, वैयक्तिक सहायक वगैरह वगैरह, सभी के लिए काफी इंपोर्टेंट सीरीज है आपकी ये, जो कि आपके उत्तराखंड के सभी एग्जाम्स के लिए काफी बेनिफिशियल रहने वाली है। तो आज की इस वीडियो में भी हम उत्तराखंड के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी के ऊपर बात करेंगे और ये सीरीज हमारी डेली चलती है, कभी एक दो दिन का ब्रेक इसमें हो जाता है लेकिन आपकी ये सीरीज कंटिन्यू चलती है और डेली हम इस सीरीज में काफी अच्छे उत्तराखंड के क्वेश्चंस के ऊपर बात करते हैं जो कि हम डिटेल्स में पहले पढ़ चुके हैं। और इसी के साथ साथ दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल में आपको उत्तराखंड की कई सारी वीडियोज मिल जाएंगी, आप उन वीडियोज को प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। और अगर आप उत्तराखंड काफी विस्तृत रूप से पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे पेड ग्रुप यानी कि जो हमारा उत्तराखंड का ऑनलाइन बैच चलता है उससे भी जुड़ सकते हैं, जिसके लिए आप संपर्क कर सकते हैं हमसे व्हाट्सएप पर ऊपर दिए गए नंबरों पर। तो चलिए आज के क्वेश्चंस की शुरुआत करते हैं। और आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि उस चंद शासक का नाम बताइए जिसने खसिया खोला डांडा में आलमनगर राजधानी बसाई थी। और ये क्वेश्चन यूकेपीएससी के एग्जाम में पूछा जा चुका है कि वह चंद शासक कौन था जिसने खसिया खोले डांडे पर आलमनगर नामक राजधानी बसाई थी। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो बात आती है कि आलमनगर था क्या, तो अल्मोड़ा का प्राचीन नाम यानी कि मुगल काल के दौरान अल्मोड़ा को आलमनगर नाम से जाना जाता था, आलमनगर नाम से जाना जाता था। और ये खसिया खोला डांडा कहाँ पड़ता है? ये अल्मोड़ा में पड़ता है। उत्तराखंड में डांडा, डांडा यानी कि हम कह सकते हैं पर्वत को पहाड़ी लैंग्वेज में कुमाऊनी या गढ़वाली में डांडा कहकर संबोधित किया जाता है। और चंद राजवंश का ऐसा शासक था कौन? बालो कल्याण चंद, जिसने क्या किया, अपनी राजधानी को कहां से, चंपावत से अल्मोड़ा स्थानांतरित किया और अल्मोड़ा स्थित खगमरा किले में इसने अपनी राजधानी को स्थानांतरित किया था। तो उसी के संबंध में यहाँ पर प्रश्न पूछा जा चुका है कि उस चंद शासक का नाम बताइए जिसने खसिया खोले डांडे में आलमनगर नामक राजधानी बसाई थी। तो वो कौन था? बालो कल्याण चंद था। बालो कल्याण चंद किसका पुत्र था? ये था दोस्तों भीष्म चंद का पुत्र, भीष्म चंद। तो थोड़ा सा चंद राजवंश पे हम आते हैं, वैसे आपको ये वीडियो हमारी प्लेलिस्ट पर डिटेल्स में मिल जाएगी। तो चंद राजवंश के हमारे तैंतालीसवें राजा होते हैं कौन? भीष्मचंद। भीष्मचंद का एक सपना रहता है कि ये अपनी राजधानी को बिल्कुल कुमाऊं के सेंटर में लाने की कोशिश करना चाह रहे थे, क्योंकि देखिए चंपावत बिल्कुल साइड में था और इस कारण पूरे कुमाऊं पर इनका आधिपत्य नहीं हो पा रहा था। तो भीष्मचंद ने सोचा था कि वो अपनी राजधानी को चंपावत से कहां स्थानांतरित करेगा? अल्मोड़ा स्थानांतरित करेगा। हमें पता है कि चंद राजवंश की स्थापना सोमचंद के द्वारा की गई थी सात सौ ईस्वी के आसपास में, और उसने अपनी प्रारंभिक राजधानी बनाई थी किसको? चंपावत को। तो चंद राजवंश का पहला ऐसा राजा कौन होता है जो कि अपनी राजधानी को स्थानांतरित करने का कार्य करता है? वो होता है कौन? भीष्मचंद। भीष्मचंद राजधानी स्थानांतरित करने के लिए अल्मोड़ा नामक स्थान पर आता है और यहां पर क्या करता है? वो खगमरा किला बनाता है। खगमरा किला बनाता है और उसका सपना होता है कि वो अपनी राजधानी को क्या करेगा? चंपावत से अल्मोड़ा स्थानांतरित करेगा खगमरा किले में। इसी कारण अल्मोड़ा का एक प्राचीन नाम हमें खगमरा कोट भी मिलता है। खगमरा कोट क्यों? क्योंकि यहां पर भीष्मचंद के द्वारा खगमरा का किला बनाया गया था। तो लेकिन होता क्या कि पंद्रह सौ साठ में भीष्मचंद की मृत्यु हो जाती है, यानी कि इसकी हत्या कर दी जाती है गजवा ठिंगा के द्वारा। इसके बाद में इसका पुत्र बनता है कौन? बालो कल्याण चंद। तो बालो कल्याण चंद क्या करता है? अपने पिता के सपने को पूरा करता है और ये अपनी राजधानी को चंपावत से अल्मोड़ा स्थानांतरित करके लाता है। तो यहां से देखिए तरह तरह के अलग अलग प्रकार के प्रश्न बनते हैं। सबसे पहले कि आलमनगर किसका प्राचीन नाम था? मुगल काल के दौरान अल्मोड़ा को किस नाम से जाना जाता था? आलमनगर नाम से जाना जाता था। खसिया खुला डांडा कहाँ स्थित है? ये अल्मोड़ा में स्थित है। अल्मोड़ा कौन से डांडे पर स्थित है? तो खसिया खुले डांडे या फिर कासाई पर्वत, कहाँ पे? कासाई पर्वत पर स्थित माना जाता है किसे? अल्मोड़ा को। अगला प्रश्न यहाँ से बनता है कि खगमरा किले का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? तो भीष्मचंद के द्वारा खगमरा किले का निर्माण किया गया था। अगला प्रश्न बनता है कि खगमरा कोट का किला कहाँ स्थित है? तो ये अल्मोड़ा में स्थित है और इसका निर्माण किसने किया था? भीष्मचंद के द्वारा किया गया था। उसके बाद में अगला प्रश्न ये आता है कि चंद्र राजवंश का पहला ऐसा शासक कौन था जिसने अपनी राजधानी को स्थानांतरित करने के बारे में सोचा? तो वो था भीष्मचंद। भीष्मचंद ने सोचा था दोस्तों, लेकिन करता कौन है? करता इसका पुत्र है कौन? बालो कल्याणचंद। तो बालो कल्याणचंद चंद्र राजवंश का ऐसा पहला राजा होता है जो कि अपनी राजधानी को चंपावत से अल्मोड़ा स्थित खगमरा किले में स्थानांतरित करता है और उसी खगमरा कोट को बाद में आलमनगर के नाम से जाना जाता है। और इसी के साथ साथ हमारे अल्मोड़ा के ही अलग अलग नाम होते हैं, जैसे कि खगमरा कोट, रामशिला क्षेत्र, पटाल नगरी, ताम्र नगरी, पीतल नगरी, इन सभी नामों से भी अल्मोड़ा को ही जाना जाता है। तो कल्याणचंद या बालो कल्याणचंद से आपको एक फैक्ट याद रखना है कि चंद राजवंश का पहला शासक जिसने अपनी राजधानी को चंपावत से अल्मोड़ा स्थानांतरित किया तो वो कौन था? बालो कल्याणचंद था। तो उसी ने क्या किया था? खसिया खुले डांडे में आलमनगर नामक राजधानी बनाई थी और राजधानी बसाई थी। और अगर आपसे पूछा है कि अल्मोड़ा के संस्थापक, अल्मोड़ा के संस्थापक के रूप में किसे जाना जाता है? तो अल्मोड़ा के संस्थापक के रूप में भीष्मचंद को जाना जाता है। किसको? भीष्मचंद को, जिसने क्या सोचा था, जिसने क्या अल्मोड़ा को राजधानी बनाने का जिसने सोचा था, जिसने खगमरा का किला यहाँ पर बनाया था। तो चंद राजवंश में अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको वहां से बेहतर तरीके से समझ में आ पाएगा। दूसरा हमारा आज का प्रश्न है, और अल्मोड़ा के अगर आप प्राचीन नाम या उपनाम लिखना चाहते हैं तो अल्मोड़ा को आलमनगर कहा जाता था, आलमनगर, आलमनगर, ठीक है। और अल्मोड़ा को ही रामशिला क्षेत्र के नाम से जाना जाता है, रामशिला क्षेत्र। खगमरा कोट नाम से भी अल्मोड़ा को जाना जाता है। और पटाल नगरी, क्योंकि यहाँ पे पटाल बहुत होते हैं, पटाल यानी कि पत्थर। ताम्र नगरी, उत्तराखंड की ताम्र नगरी एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। उत्तराखंड की पीतल नगरी, ये सभी नाम अल्मोड़ा के ही हमें देखने को मिलते हैं। अब देखिए अल्मोड़ा का नाम अल्मोड़ा कैसे पड़ा? तो अल्मोड़ा का नाम एक प्राकृतिक वनस्पति चलमोड़ा, चलमोड़ा या फिर किलमोड़ा के कारण इसका नाम अल्मोड़ा पड़ा। अब देखिए दोस्तों, ये मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि एक बार यहां से एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है मसूरी के संदर्भ में। प्रश्न पूछा गया था कि मसूरी नामकरण किस कारण से हुआ था? तो मसूर की दाल, मसूर की दाल के कारण या मसूर वनस्पति के कारण हमारे मसूरी का नामकरण हुआ था। मसूरी को पहाड़ों की रानी के नाम से भी जानते हैं। तो उसी प्रकार से आगे भविष्य में आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि अल्मोड़ा का नाम किस घास के नाम पर पड़ा है? तो चलमोड़ा या किलमोड़ा के नाम पर अल्मोड़ा का नाम पड़ा है, ऐसा भी माना जाता है। ठीक है, आपने चलमड़ी घास का नाम भी सुना होगा। दूसरा हमारा प्रश्न है कि कुमाऊं में जन्माष्टमी के पश्चात गाए जाने वाले गीत क्या कहलाते हैं? तो कुमाऊं में जन्माष्टमी के बाद गाए जाने वाले गीत कहलाते हैं क्या? ठुलखेल गीत। ठुलखेल गीत। और ठुलखेल गीत के साथ ही क्या होता है? एक ठुलखेल नृत्य भी होता है, ठुलखेल नृत्य भी होता है। ठीक है, और इसी ठुलखेल गीत को ठुल ठुल दुस्को या ठुलो ठुलो ढुस्को, ठुलो ढुस्को गीत या ठुलो ढुस्को नृत्य के नाम से भी जाना जा सकता है। तो आपसे एग्जाम में देखिए प्रश्न किस प्रकार का बन सकता है कि उत्तराखंड में ठुलखेल क्या है, गीत है और नृत्य है। उत्तराखंड में ठुल ढुस्को क्या है, गीत है और नृत्य है। और ये क्या करते हैं, जन्माष्टमी के बाद गाए जाने वाले गीत है। और इसमें मुख्य गायक को क्या कहा जाता है, इसमें मुख्य गायक को बखड़निया कहा जाता है। क्या कहा जाता है, बखड़निया कहा जाता है। आप देखिए दोस्तों, यहां से अभी फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम पेपर में एक खतरनाक सा प्रश्न पूछा गया था। प्रश्न पूछा गया था कि उत्तराखंड में ठुलखेल या ठुल ढुस्को का संबंध किससे है, तो ये पहाड़ी रामायण, यानी कि इसमें जो नृत्य होता है या इसमें जो गीत गाए जाते हैं वह पहाड़ी रामायण पर आधारित होते हैं। किस पर? पहाड़ी रामायण पर आधारित होते हैं। और यही प्रश्न फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम पेपर में पूछा गया था। देखिए दोस्तों, इस प्रकार के प्रश्न आपको लिंक करते हुए पढ़ने पड़ेंगे। जैसे मैं आपको यहाँ पर दस क्वेश्चन या बीस क्वेश्चन करवा रहा हूँ अलग अलग सीरीज में, तो आपको इन दस या बीस क्वेश्चन के डेप्थ में जाना है। यहाँ से आयोग क्या क्या प्रश्न पूछ सकता है। अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो मैं आपको इसी प्रश्न में ना पूरा चंद राजस्व आपको खत्म कर सकता हूँ स्टार्टिंग से लास्ट तक, लेकिन वो हम धीरे धीरे जानेंगे। हर वीडियो में हम अलग अलग राजाओं के बारे में बात करेंगे। आपको बस पेन और कॉपी लेकर बैठना है। काफी सारे लोग कहते हैं कि सर आप बहुत जल्दी पढ़ाते हैं। देखिए ये आपकी वन लाइनर नोट्स है, तो यहाँ पर आपको जल्दी जल्दी ही चलना पड़ेगा और अपने माइंड को इस टाइप से सेटअप करना पड़ेगा कि आप जल्दी जल्दी सब कुछ चीजें सीखते हुए जाएं। तो आप देखिए प्रश्न क्या है, उत्तराखंड में ठुलखेल या ठुल डुस्को क्या नृत्य भी है और गीत भी है, किस पर आधारित है? पहाड़ी रामायण पर आधारित है। इसमें मुख्य गायक को क्या कहा जाता है? बखड़निया कहा जाता है। या प्रश्न आपसे इस प्रकार का भी पूछ सकता है कि ठुलखेल गीत या नृत्य का आयोजन कब किया जाता है, तो जन्माष्टमी के पश्चात किया जाता है। इस प्रकार के प्रश्न आपको ध्यान रखने हैं। तीसरा हमारा प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय मेलखेत जल विद्युत परियोजना किस नदी पर बनाई जा रही है? तो अंतर्राष्ट्रीय मेलखेत जल विद्युत परियोजना बनाई जा रही है कौन सी? पिंडर नदी पर। और ये मेलखेत जल विद्युत परियोजना कहाँ है? यह है चमोली जनपद में। चमोली जनपद में पिंडर नदी पर बनाई जा रही है क्या? मेलखेत जल विद्युत परियोजना। तो मेलखेत कहां पड़ता है? यह भी चमोली जनपद में ही पड़ता है। अब मेलखेत के साथ साथ ही चमोली में कुछ हमारी अन्य परियोजनाएं भी होती हैं। नॉर्मली तो आपको पता ही होंगी, मैंने जल विद्युत परियोजनाओं के ऊपर वीडियो बनाया है, वो आप जरूर देख लें, वहां से भी आपको एक प्रश्न देखने को मिलेगा। उसमें मैंने जो जो नहीं करा रखे हैं वो आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। चमोली में ही देखिए हाल ही में क्या है, सोलह परियोजनाओं को यहाँ पे अनुमति मिली है। सोलह में से कुछ महत्वपूर्ण है, जैसे कि मेलखेत जल विद्युत परियोजना, बांज बगड़, क्या बांज बगड़ जल विद्युत परियोजना, मींग गधेरा, मींग गधेरा जल विद्युत परियोजना, इसी के साथ साथ ही चोटिंग जल विद्युत परियोजना, चोटिंग, चोटिंग जल विद्युत परियोजना, सरतोली, सरतोली जल विद्युत परियोजना, उत्तरो, उत्तरो जल विद्युत परियोजना, चुफलगाड़, चुफलगाड़ जल विद्युत परियोजना, धूनी जल विद्युत परियोजना। ये करंट अफेयर में भी दोस्तों ये प्रश्न आए हुए थे, इसलिए मैं आपको करा रहा हूं। धूनी जल विद्युत परियोजना और प्राणमती, प्राणमती जल विद्युत परियोजना, और इसके साथ साथ में क्या, मोलागाड़ जल विद्युत परियोजना। ये सभी जल विद्युत परियोजना कहाँ की है? चमोली की है। और जो मेलखेत जल विद्युत परियोजना है किस नदी पर बनाई जा रही है? यह पिंडर नदी पर बनाई जा रही है। अब ये पिंडर नदी जो है इसका उद्गम कहाँ से होता है? पिंडर नदी का उद्गम कहाँ से होता है? बागेश्वर स्थित पिंडारी ग्लेशियर से। पिंडारी ग्लेशियर कहाँ पड़ता है? बागेश्वर में पड़ता है, और यहीं से हमारा पिंडर नदी का उद्गम माना जाता है। ठीक है, पिंडारी ग्लेशियर उत्तराखंड का दूसरा सबसे बड़ा ग्लेशियर है। उत्तराखंड का सेकेंड लार्जेस्ट ग्लेशियर या सेकेंड बिगेस्ट ग्लेशियर कौन सा है? वो है पिंडारी ग्लेशियर। और प्रथम कौन सा है? प्रथम है गंगोत्री ग्लेशियर, जो कि कहां पड़ता है? उत्तरकाशी में पड़ता है। गंगोत्री ग्लेशियर उत्तरकाशी में पड़ता है और पिंडारी ग्लेशियर कहां पड़ता है? बागेश्वर में ही पड़ता है। पिंडर नदी का उद्गम इसी पिंडारी ग्लेशियर से माना जाता है। आप पिंडारी ग्लेशियर की खोज किसने करी थी, ये क्वेश्चन आपके लिए है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। पिंडारी ग्लेशियर की खोज किसने करी थी, क्योंकि इससे पहले मैं आपको ये करा चुका हूं डीडी शर्मा वाली सीरीज में, जो आपको प्लेलिस्ट में भी मिल जाएगी। ठीक है, अगला हमारा चौथा प्रश्न है कि वरना त्योहार कौन सी जनजाति द्वारा मनाया जाता है। देखिए दोस्तों, यह प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी ने अपनी मन की बात कार्यक्रम में भी इस त्योहार का जिक्र किया हुआ था। तो वरना त्योहार थारू जनजाति द्वारा मनाए जाने वाला त्योहार है। ठीक है, देखिए थारू जनजाति हमारी एक प्रकृति पूजक जनजाति है और उन्नीस सौ सड़सठ में इसे जनजाति का दर्जा दिया गया था। और उत्तराखंड में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति, सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति भी हमारी क्या है? थारू जनजाति ही है। और उन्नीस सौ सड़सठ में इसे जनजाति का दर्जा दिया गया था। उत्तराखंड की पांच जनजातियों को जनजाति का दर्जा दिया गया था। अब देखिए थारू जनजाति क्या है? प्रकृति पूजक है। इसी कारण थारू जनजाति क्या करती है? दीपावली पर्व को, दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है। दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है। तो यह प्रश्न भी इंपोर्टेंट है कि कौन सी जनजाति दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाती है, तो कौन सी है? थारू जनजाति। क्यों? क्योंकि ये प्रकृति पूजक है और दिवाली में क्या होता है? पॉल्यूशन होता है, पटाखे फूटते हैं, तो ये क्या करते हैं? इसको शोक पर्व, ये कहती है कि भाई तुमने प्रकृति को नुकसान पहुंचा दिया है, इस कारण हम दीपावली को शोक पर्व के रूप में मनाएंगे। और जौनसारी जनजाति ऐसी जनजाति है जो कि क्या करती है? दीपावली को एक माह के पश्चात मनाती है, मूल दीपावली से एक माह के पश्चात इसको मनाती है। ठीक है, तो ये चीजें आपको याद रखनी है। और थारू जनजाति या उत्तराखंड की जनजातियों के ऊपर मैंने ऑलरेडी वन सिंगल लाइनर या वन लाइनर सीरीज बनाई हुई है, उसे भी आप प्लेलिस्ट पर जाकर देख सकते हैं। अगला हमारा वरना त्योहार आपको जरूर याद रखना है, कौन सी जनजाति मनाती है? थारू जनजाति ही मनाती है। अगला हमारा पांचवा प्रश्न है कि चंद वंश के किस राजा ने भूमि बंदोबस्त का कार्य करवाया था, यानी कि चंद्र राजवंश का प्रथम शासक, प्रथम शासक कह सकते हैं आप, चंद्र राजवंश का प्रथम शासक कौन था जिसके द्वारा भूमि बंदोबस्त किया गया था? तो कौन था? रतन चंद। कौन था? रतन चंद चंद राजवंश का पहला ऐसा राजा था जिसके द्वारा भूमि बंदोबस्त किया गया था। वही लिखा गया, यह बंदोबस्त राज्य का या हम कहें उत्तराखंड का प्रथम ऐतिहासिक भूमि बंदोबस्त भी माना जाता है। तो उत्तराखंड का प्रथम भूमि बंदोबस्त किसके द्वारा किया गया, या चंद्र राजवंश में प्रथम भूमि बंदोबस्त किस राजा के द्वारा किया गया, या हम कहें कुमाऊं गढ़वाल संपूर्ण क्षेत्र में प्रथम भूमि बंदोबस्त किसके द्वारा कराया गया? तो रतन चंद, रतन चंद या रत्नचंद के द्वारा प्रथम भूमि बंदोबस्त यहाँ पर कराया गया था। अब यहीं से एक दो प्रश्न हमारे और आते हैं दोस्तों कि अंग्रेजों के द्वारा अंग्रेजों के द्वारा प्रथम भूमि बंदोबस्त कब कराया गया, या अगर आपसे प्रश्न पूछा है दोस्तों कि भूमि बंदोबस्त की शुरुआत उत्तराखंड में किस राजवंश से मानी जाती है, तो चंद राजवंश से भूमि बंदोबस्त की शुरुआत मानी जाती है। चंद राजवंश का संस्थापक कौन था? सोमचंद। सोमचंद चंद राजवंश का संस्थापक माना जाता है। किसी किसी किताब में क्या भी दिया गया है? थोहर चंद भी दिया गया है, लेकिन आयोग किसको मानता है? सोमचंद को मानता है वास्तविक संस्थापक। ठीक है, और सोमचंद ऑप्शन में नहीं होगा तब आप थोहरचंद को टिकअप कर सकते हैं। अब चंद राजवंश मैंने वीडियो बनाई हुई है, आप वहां पर देख सकते हैं। तो अंग्रेजों के द्वारा प्रथम भूमि बंदोबस्त कब किया गया? अठारह सौ पंद्रह सोलह में, गार्डनर, ई गार्डनर, जो कि प्रथम कुमाऊं कमिश्नर था, उसके द्वारा यहाँ पर प्रथम भूमि बंदोबस्त कराया गया था। और भूमि बंदोबस्त के ऊपर भी मैं वीडियो बना चुका हूं। आपको जो भी वीडियो देखनी है ना, आप उत्तराखंड भूमि बंदोबस्त भाई Uttarakhand GK very easy tricks डालिएगा, आपको वहां पर उससे संबंधित सारी जानकारियां मिल जाएंगी। तो अंग्रेजों का 1815-16 में गार्डनर के नेतृत्व में किया गया था। वहीं बात आती है कि गोरखों के द्वारा, गोरखाओं के द्वारा, क्योंकि गोरखाओं ने भी उत्तराखंड में शासन किया, तो गोरखाओं के द्वारा प्रथम भूमि बंदोबस्त कब कराया गया था? तो गोरखों के द्वारा सत्रह सौ इक्यानवे में कुमाऊं में प्रथम भूमि बंदोबस्त कराया गया था। किसके? जोगामल्ल शाह के द्वारा, जोगामल्ल शाह के द्वारा, जो कि गोरखों का उस टाइम पे सूबेदार सूबा हुआ करता था। वहीं से प्रश्न एक और बनता है हमारा कि टिहरी रियासत का प्रथम भूमि बंदोबस्त किसने कराया था? टिहरी रियासत का, तो ये कराया था अठारह सौ तेईस में सुदर्शन शाह ने। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको भूमि बंदोबस्त याद रखने हैं। और प्रथम राजा जिसने भूमि बंदोबस्त कराया था उत्तराखंड में वो कौन था? रतन चंद, चंद राजवंश का। छठा हमारा प्रश्न है दोस्तों कि श्रमिक सहकारी संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो श्रमिक सहकारी संघ कहाँ का है? चमोली का है। तो इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? ये की गई थी चंडी प्रसाद भट्ट जी के द्वारा। अब चंडी प्रसाद भट्ट जी काफी महत्वपूर्ण है उत्तराखंड के इतिहास की दृष्टि से, पर्यावरण की दृष्टि से और सामाजिक कार्यकर्ताओं की दृष्टि से। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि चंडी प्रसाद भट्ट जी थे कौन। तो चंडी प्रसाद भट्ट जी को एक गांधीवादी पर्यावरणविद और सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में जाना जाता है। तो प्रश्न आपसे बन सकता है कि चंडी प्रसाद भट्ट जी का संबंध किस क्षेत्र से है? तो ये पर्यावरणविद और सामाजिक कार्यकर्ता से इनका संबंध माना जाता है। इनका जन्म भी काफी इंपोर्टेंट है, तेईस जून उन्नीस सौ चौंतीस को चमोली जनपद के गोपेश्वर नामक स्थान पर इनका जन्म हुआ था। चमोली के गोपेश्वर में तेईस जून उन्नीस सौ चौंतीस को चंडी प्रसाद भट्ट जी का हमारा जन्म हुआ था। इनके द्वारा ही श्रमिक सहकारी संघ की स्थापना की गई कहां पे? चमोली में। इसी के साथ साथ क्या दसौली, जो कि काफी इंपोर्टेंट एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, क्या दसौली ग्राम स्वराज्य संघ, दसौली ग्राम स्वराज्य संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? यह भी चंडी प्रसाद भट्ट जी के ही द्वारा की गई थी। कब? उन्नीस सौ चौसठ में। और एग्जाम में यह प्रश्न पूछा भी जा चुका है। और जो ये दसौली ग्राम स्वराज्य संघ है ये इसलिए महत्वपूर्ण नहीं है कि इसकी स्थापना चंडी प्रसाद भट्ट ने करी है, ये इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इसी दसौली ग्राम स्वराज्य संघ को चिपको आंदोलन, चिपको आंदोलन की मातृ संस्था के रूप में जाना जाता है। चिपको आंदोलन की मातृ संस्था के रूप में जाना जाता है किसे? इसी दसौली स्वराज्य संघ को, दसौली ग्राम स्वराज्य संघ को। और ये दसौली ग्राम कहां पड़ता है? ये भी चमोली में ही पड़ता है। उन्नीस सौ चौसठ में इस दसौली ग्राम स्वराज्य संघ की स्थापना चंडी प्रसाद भट्ट के द्वारा की गई थी और इसे चिपको आंदोलन की मातृ संस्था के रूप में भी जाना जाता है। चिपको आंदोलन कब हुआ था? कमेंट बॉक्स में बताइए, मैंने क्योंकि इसके बारे में आपको बता ही रखा है। और चिपको वुमेन या चिपको लेडी या चिपको आंदोलन की उद्धारकर्ता के रूप में किसे जाना जाता है? गौरा देवी को जाना जाता है, जिन्हें चिपको वुमेन भी कहा जाता है। और 26 मार्च 1973 को चिपको आंदोलन हुआ था। काफी प्रसिद्ध आंदोलन है भारत के इतिहास के साथ साथ ही उत्तराखंड के इतिहास में भी। ठीक है, तो अब चंडी प्रसाद भट्ट जी की कुछ उपाधियों के बारे में बात कर लेते हैं जो कि एग्जाम में बैक टू बैक पूछी जाती है कि चंडी प्रसाद भट्ट जी को रमन मैग्सेसे पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था? उन्नीस सौ बयासी में। इंपोर्टेंट है, उन्नीस सौ बयासी में चंडी प्रसाद भट्ट जी को रमन मैग्सेसे पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। चंडी प्रसाद भट्ट जी को पद्म भूषण अवार्ड से कब सम्मानित किया गया था? दो हज़ार चार में चंडी प्रसाद भट्ट जी को पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था। अगला प्रश्न, पद्म चंडी प्रसाद भट्ट जी को गांधी शांति पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था? तो दो हज़ार तेरह में चंडी प्रसाद भट्ट जी को गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था।
अगला प्रश्न, चंडी प्रसाद भट्ट जी को इंदिरा गांधी राष्ट्रीय पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था? हाल ही में 2019 में चंडी प्रसाद भट्ट जी को इंदिरा गांधी राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो इतने पॉइंट आपको चंडी प्रसाद भट्ट जी से डायरेक्टली याद रखने हैं। अगला हमारा सातवां प्रश्न है कि फसल कटाई में टिहरी रियासत के अंतर्गत जमींदार के हिस्से को क्या कहते थे या जमींदार के हिस्से को क्या कहा जाता था? तो फसल कटाई में टिहरी रियासत के अंतर्गत जो जमींदार का हिस्सा था इसे तिहाड़ कहा जाता था। क्या? तिहाड़, तिहाड़ यानी कि एक बट्टा तीन, ठीक है, तिहाड़ इसे कहा जाता था। अब देखिए टिहरी रियासत का अपना एक अलग ही इतिहास है, मैंने इसके ऊपर भी डिटेल्स में वीडियो बना रखे हैं, ठीक है। लेकिन टिहरी से दो क्वेश्चन काफी इंपोर्टेंट है कि टिहरी रियासत के प्रथम राजा कौन थे? टिहरी रियासत के प्रथम राजा कौन थे? ये थे कौन? सुदर्शन शाह। सुदर्शन शाह। जैसा कि दोस्तों हमें पता ही है कि सुदर्शन शाह, वैसे इनका मूल तो परमार राजवंश था, या परमार या पवार राजवंश, जिसके संस्थापक हमारे कौन होते हैं? कनकपाल। कनकपाल के द्वारा परमार या पवार राजवंश के नींव डाली जाती है और कनकपाल से लेकर के कहा प्रद्युम्न शाह, पर सॉरी प्रद्युम्न चंद, प्रद्युम्न चंद तक जो हमारा चौवनवा राजा था, चंद्र सॉरी परमार राजवंश का चौवनवा राजा या गढ़वाल का चौवनवा राजा कौन था? प्रद्युम्न शाह, सॉरी प्रद्युम्न शाह ही था, ठीक है। प्रद्युम्न शाह जो कि चंद्र राजवंश का चौवनवा राजा था, इसे प्रद्युम्न चंद के नाम से भी जाना था। क्यों? क्योंकि इसने कुमाऊं पे भी शासन किया था। इसी प्रद्युम्न चंद को परमार राजवंश के अंतिम शासक के रूप में जाना जाता है। क्यों? क्योंकि इसके बाद में परमार राजवंश का क्षेत्र बस सीमित हो गया था, या हम कह सकते हैं कि इसी प्रद्युम्न शाह को उत्तराखंड के अंतिम राजा के रूप में जाना जाता है। उत्तराखंड का अंतिम राजा इसे क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसने कुमाऊं के साथ साथ में ना गढ़वाल पर भी शासन किया था और एकमात्र ऐसा शासक होता है कौन? प्रद्युम्न शाह या प्रद्युम्न चंद, जो कि कुमाऊं के साथ साथ गढ़वाल पर भी शासन करता है। इस कारण से उत्तराखंड का अंतिम राजा कहकर संबोधित किया जाता है। आपको पता ही है 1804 में खुलबुड़ा के युद्ध में हार जाता है और 1804 से लेकर 1815 तक गढ़वाल के पूरे क्षेत्र में गोरखों का शासन हो जाता है। उसके बाद में सुदर्शन शाह अंग्रेजों से मदद मांगता है, अंग्रेज सुदर्शन शाह की मदद करते हैं। 1815 में यहाँ से अंग्रेज लोग गोरखाओं को भगा देते हैं संगौली की संधि के पश्चात, और सुदर्शन शाह को एक सीमित क्षेत्र दे दिया जाता है किसका? टिहरी रियासत का। और उसी टिहरी में टिहरी को अपनी राजधानी बनाकर सुदर्शन शाह क्या करता है? टिहरी रियासत की स्थापना करता है। और एग्जाम में सुदर्शन शाह से प्रश्न पूछा जा चुका है दोस्तों कि टिहरी परमार राजवंश के पचपनवें राजा या फिर टिहरी रियासत के पचपनवें राजा, इस प्रकार से प्रश्न पूछा गया था। वो कौन थे? सुदर्शन शाह। कौन थे? पचपनवें राजा थे, ठीक है। और इन्हीं के द्वारा अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पंद्रह को टिहरी रियासत की स्थापना की गई थी। इसी कारण या टिहरी की स्थापना की गई थी, टिहरी में अपनी राजधानी को स्थापित किया गया था। इसी कारण 28 दिसंबर को टिहरी रेस्टोरेशन डे के रूप में मनाया जाता है। तो रेस्टोरेशन डे कब मनाया जाता है? 28 दिसंबर 1815 को मनाया जाता है। और टिहरी रियासत के प्रथम राजा के रूप में सुदर्शन शाह को जाना जाता है। और परमार राजवंश के कौन से? पचपनवें नंबर के राजा थे, ठीक है। इन्होंने सभासार नामक ग्रंथ भी लिखा है जो कि एग्जाम में पूछा जा चुका है। और ये कवि सूरत के नाम से अपनी रचनाएं करते थे, कवि सूरत के नाम से अपनी रचनाएं करते थे। अब अगला प्रश्न यहीं से आता है कि टिहरी रियासत का अंतिम शासक कौन था? तो टिहरी रियासत का अंतिम शासक कौन था दोस्तों? वो थे मानवेंद्र शाह, जो कि साठवें नंबर के शासक थे। तो देखिए पचपन, छप्पन, सत्तावन, अठावन, उनसठ, साठ, इन राजाओं ने टिहरी रियासत में शासन किया था और इनकी राजधानी कहाँ थी? टिहरी में स्थित थी। मानवेंद्र शाह टिहरी रियासत के अंतिम और साठवें राजा थे। और अगला और एक काफी फेमस प्रश्न यहाँ से बनता है कि टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलय कब हुआ था, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को टिहरी को एक नया जनपद बना दिया गया था उत्तर प्रदेश के अंतर्गत, उत्तर प्रदेश या संयुक्त प्रांत के अंतर्गत, और एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को ही टिहरी रियासत का भारतीय संघ में विलय हो गया था। फिलहाल आप इतने पॉइंट टिहरी से याद करिए। बताने के लिए दोस्तों काफी सारी चीजें हैं, लेकिन वो हम धीरे धीरे कवर अप करते चलेंगे। अगला हमारा आठवां प्रश्न है कि गढ़वाल के लोक नृत्य गीत के लेखक कौन है? तो गढ़वाल के लोक नृत्य गीत ये एक पुस्तक है, इसके लेखक कौन है? यह है डॉक्टर शिवानंद नौटियाल जी। अब देखिए डॉक्टर शिवानंद नौटियाल जी अपने आप में ही काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि यहां से आयोग तीन से चार बार प्रश्न पूछ चुका है और जब भी लेखक और राइटर वाले प्रश्न पूछता है वहां पे अधिकतर चांसेस होते हैं वो शिव प्रसाद शिवानंद नौटियाल जी को ऑप्शन में जरूर देता है। तो शिवानंद नौटियाल जी की कुछ हमारी अन्य रचनाएं भी है। एक तो यही है कि गढ़वाल के लोक नृत्य गीत के लेखक कौन है, पुस्तक के लेखक कौन है, यह है शिवानंद नौटियाल जी। इनकी एक और पुस्तक पूछी जा चुकी है क्या, गढ़वाल दर्शन, दो हजार अठारह में एग्जाम हुआ था ना, उसमें पूछा गया था कि गढ़वाल दर्शन पुस्तक के लेखक कौन है, तो वह है शिवानंद नौटियाल जी। अब इनकी कुछ और पुस्तकें भी हैं, जैसे कि पर्यावरण समस्या और समाधान, समस्या और समाधान, ये पुस्तक किसकी है? ये भी शिवानंद नौटियाल जी की है। इसी के साथ साथ इनकी एक और पुस्तक है कि क्या, गढ़वाल के लोक नृत्य गीत, ये तो मैंने आपको बता ही दिया। इसी के साथ साथ क्या, गढ़वाल की लोक कथाएं, गढ़वाल की लोक कथाएं, लोक कथाएं। इसी के साथ साथ में कुमाऊं में पर्यटन, कुमाऊं में पर्यटन और कालिदास की जन्मभूमि वर्तमान गढ़वाल, कालिदास की जन्मभूमि वर्तमान गढ़वाल, ये पुस्तकों के रचनाकार कौन है? वो है शिवानंद नौटियाल। जो शिवानंद नौटियाल जी की रचना है गढ़वाल के लोकनृत्य गीत, गढ़वाल दर्शन, पर्यावरण समस्या और समाधान, गढ़वाल की लोक कथाएं, कुमाऊं में पर्यटन और कालिदास की जन्मभूमि वर्तमान गढ़वाल, ये इनकी कुछ प्रमुख पुस्तकें थी। और भी कई सारी पुस्तकें हैं, लेकिन हमने यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ प्रमुख पुस्तकों की ही बात करी है। अगला हमारा प्रश्न है नवा कि पवार शासनकाल या परमार शासनकाल में चंड नामक व्यक्ति का क्या कार्य हुआ करता था। अब इसी चंड नामक व्यक्ति को ना चणु भी कहा जाता है, क्या चणु? तो ये चणु या चंड का क्या कार्य था? ये थे संदेशवाहक के रूप में चणु या चंड को जाना जाता था। परमार या पवार राजवंश के संस्थापक कौन है? कनकपाल है, एग्जाम में पूछा जा चुका है। और पवार या परमार राजवंश के वास्तविक संस्थापक कौन है बताइए? अजयपाल। अजयपाल परमार राजवंश के कौन से शासक थे? सैंतीसवें शासक, जो कि बावन गढ़ों को जीतते हैं और उसी टाइम गढ़वाल नाम अस्तित्व में आता है। किसके समय पे? अजयपाल के ही समय पे, ठीक है। परमार राजवंश की प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? चांदपुर गढ़ी, चांदपुर गढ़ी। और परमार राजवंश के प्रथम राजा कौन था जिसने अपनी राजधानी को स्थानांतरित किया? वो था अजयपाल। अजयपाल के द्वारा राजधानी कहाँ स्थानांतरित की? पहले देवलगढ़ और उसके बाद में श्रीनगर।
और अजय पाल से संबंधित काफी प्रश्न एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। प्लेलिस्ट में मैंने पूरी परमार राजवंश बना रखा है, आप वहां पर जुड़ सकते हैं। और ऑनलाइन कोर्स में भी हमारा काफी डिटेल्स में चलता है, आप वहां पर भी जुड़ सकते हैं। लेकिन वीडियो देखिएगा जरूर दोस्तों। मैं ये ऑब्जेक्टिव सेशन इसीलिए करा रहा हूं ना क्योंकि मैं आपको यहाँ से रिलेट करते हुए बता रहा हूँ कि कौन सा प्रश्न मैंने कहाँ बता रखा है, तो वो वीडियो आपको देखनी है क्योंकि मैं उनको करा चुका हूँ, मैं उनको बार बार नहीं कराऊंगा। यहाँ पर हम ऑब्जेक्टिव में फॉर्मेट में बात करेंगे कैसे प्रश्न यहाँ से आते हैं। तो परमार राजवंश के संस्थापक कनकपाल हैं और प्रारंभिक राजधानी चांदपुर गढ़ी थी। परमार राजवंश के वास्तविक संस्थापक अजयपाल को माना जाता है, जो कि परमार राजवंश के सैंतीसवें शासक थे और इन्होंने अपनी राजधानी को सबसे पहले देवलगढ़ स्थानांतरित किया और देवलगढ़ से श्रीनगर भी स्थानांतरित किया था। और परमार राजवंश के सर्वाधिक शक्तिशाली राजा के रूप में भी अजयपाल को ही जाना जाता है, क्योंकि इसने गढ़वाल में स्थित बावन गढ़ों का एकीकरण किया था और उसके बाद में एक नया राज्य अपना बनाया था, क्या, गढ़वाल नाम से, जिसे हम गढ़वाल के प्रमुख राजवंश या परमार राजवंश के रूप में जानते हैं। तो इसी परमार राजवंश के प्रथम राजा कनकपाल थे और अंतिम शासक अगर हम कहें तो अंतिम शासक मानवेंद्र शाह। मानवेंद्र शाह क्यों? क्योंकि ये टिहरी रियासत के बाद में अंतिम शासक थे ना। वैसे अगर संपूर्ण उत्तराखंड का कहें तो प्रद्युम्न शाह, लेकिन अंतिम अगर हम मानेंगे तो मानवेंद्र शाह को ही कहेंगे, ठीक है। लेकिन ऑप्शन पर भी ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं हद तक डिपेंड करेगा, क्योंकि यूके ट्रिपल एस सी थोड़ा सा अटपटे क्वेश्चन पूछता है। अगर आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तो एग्जाम में आप गलती करेंगे। मैं आपको डेफिनेटली कह रहा हूं, अगर आपका बेसिक क्लियर नहीं है उत्तराखंड के एग्जाम्स के लिए, आपको राजवंशों की समझ नहीं है, आपको उनकी कहानियां पता नहीं है, आपको ये पता नहीं है कि किसके बाद में किसका शासन आ रहा है, उसने क्या क्या किया था, तो एग्जाम में आप घूम जाएंगे, क्योंकि यूके ट्रिपल एस सी आपको घुमाएगा जरूर, क्योंकि उसने एग्जाम हार्ड बनाना है, ठीक है। तो चणु का कार्य क्या था, ये क्या थे, संदेशवाहक थे, ये आपको जरूर याद रखना है। इसी के साथ साथ में संस्थापक कनकपाल, वास्तविक संस्थापक अजयपाल, दोनों प्रश्न पूछा गया है। अब यहीं से एक प्रश्न आ सकता है कि परमार राजवंश में राजा का सर्वोच्च अधिकारी, राजा का सर्वोच्च अधिकारी क्या कहलाता था? तो राजा का सर्वोच्च अधिकारी मुख्तार, मुख्तार या मुख्तार कहलाता, मुख्तार या मुख्तार कहलाता था। इसी के साथ साथ परमार राजवंश के दौरान जो कृषि मजदूर थे, जो कृषि मजदूर थे, इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें कैनी कहा जाता है। क्या? कैनी। चंद्र राजवंश में भी कैनी कहा जाता था, नौकर एक हिसाब से आप कह सकते हैं इन्हें, ठीक है। इसी के साथ साथ चंद्र सॉरी परमार राजवंश में हमारी एक प्रथा चलती थी, क्या? डाकरी प्रथा। डाकरी प्रथा, जो कि क्या होती थी, वस्तु विनिमय पर आधारित व्यवस्था होती थी या वस्तु विनिमय पर आधारित एक प्रथा होती थी। तो प्रश्न आपसे बन सकता है परमार राजवंश में वस्तु विनिमय पर आधारित प्रथा को किस नाम से जाना जाता था? तो डाकरी प्रथा या कहीं कहीं आपको डकरिया प्रथा भी इसको देखने को मिलेगा। ये प्रश्न आपको याद रखने हैं। अगला हमारा दसवां प्रश्न है कि किस कमिश्नर ने घराटों पर पिसाई के अनुसार कर लगाया था? अब आपको पता होना चाहिए दोस्तों घराट क्या है। प्राचीन समय में देखिए आटा और चावल कूटने के लिए नदियों के किनारे घराट स्थापित किए जाते थे और घराट में ही क्या होता था, नदियों के जैसे अभी हाइड्रो पावर जनरेटर होते हैं या फिर हाइड्रो पावर स्टेशन होते हैं, जैसे बिजली जनरेट होती है टरबाइन के माध्यम से, वैसे ही हमारे घराट भी होते थे जो कि नदियों के किनारे होते थे, पानी के बहाव से चक्की टाइप की होती थी और यहाँ पे घराट में मतलब अनाज को पीसा जाता था। तो ये घराटों की पिसाई पर सबसे पहले कर किसने लगाया था उत्तराखंड में? तो ये लगाया था किसने? कमिश्नर बैकेट ने, जिसे विकेट के नाम से भी जाना जाता है, विकेट या बैकेट के द्वारा सबसे पहले घराटों की पिसाई पर कर लगाया गया था, ठीक है।
और ये कमिश्नर नहीं था, वैसे कमिश्नर का सहायक था, लेकिन इस टाइम पे कमिश्नर कौन था? तो आपसे यह प्रश्न भी बन सकता है कि घराटू पर सबसे पहले घराटू की पिसाई पर कर किसके द्वारा लगाया गया था? तो बैकेट के द्वारा लगाया गया था, विकेट के द्वारा लगाया गया था। लेकिन उस टाइम पे कुमाऊं कमिश्नर कौन था? तो कुमाऊं कमिश्नर इस टाइम पे कौन था? हेनरी रैमजे था। कौन था? हेनरी रैमजे। और घराट आपको बताइए अनाज पीसने के लिए प्रयुक्त किए जाते थे, ठीक है। अब देखिए यहां से प्रश्न है कि घराटू पर सबसे पहले कर कब लगाया गया था? तो घराटू पर सबसे पहले कर लगाया गया था कब? अठारह सौ इकसठ में। किसके द्वारा? बैकेट के द्वारा। बैकेट या विकेट, जो कि कमिश्नर नहीं था, कमिश्नर का एक सहायक कह सकते हैं, असिस्टेंट कमिश्नर आप इसे कह सकते हैं। या आप ये एक प्रश्न थोड़ा सा गलत भी हो गया शायद। तो अगर किस कमिश्नर ने घराटों की पिसाई पर कर लगाया था, अगर ये प्रश्न पूछा है किस कमिश्नर ने, कमिश्नर अगर पूछा जाएगा तो कुमाऊं कमिश्नर वहां पे एक ही था, कौन? हेनरी रैमजे, हेनरी रैमजे। लेकिन किसके द्वारा लगाया गया था हेनरी रैमजे के शासनकाल में? तो कमिश्नर बैकेट या विकेट के द्वारा लगाया गया था। थोड़ा सा अंतर आ जाएगा इन दोनों प्रश्नों में, ठीक है। तो प्रश्न इंपोर्टेंट है कि विकेट के द्वारा घराटों की कराई, या हम कह सकते हैं नॉर्मली आप ये प्रश्न याद रखिए कि किसके द्वारा घराटों पर पिसाई के अनुसार कर लगाया गया था, या किसके द्वारा घराटों पर पिसाई के दौरान कर की शुरुआत की गई थी, वो कौन था? बैकेट या विकेट। और कब की गई थी? अठारह सौ इकसठ में। या घराटों पर सर्वप्रथम कर कब लगाए गए थे? अठारह सौ इकसठ में लगाए गए थे। किसके द्वारा लगाए गए थे? तो बैकेट या विकेट के द्वारा लगाए गए थे। अब ये बैकेट या विकेट काफी महत्वपूर्ण है उत्तराखंड के इतिहास में, क्योंकि इसने नवा भूमि बंदोबस्त, उत्तराखंड के इतिहास का नवा भूमि बंदोबस्त किसने कराया था? विकेट या विकेट नहीं कराया था। इसी कारण इस नवे भूमि बंदोबस्त को हम विकेट भूमि बंदोबस्त या बैकेट भूमि बंदोबस्त के नाम से भी जानते हैं। तो यह प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है, विकेट भूमि बंदोबस्त या बैकेट भूमि बंदोबस्त कब हुआ था? अठारह सौ तिरसठ में यह भूमि बंदोबस्त हुआ था और इनका नाम था पूरा क्या? जीसी विकेट। और इन्होंने इस भूमि बंदोबस्त में क्या किया था कि वास्तविक भूमि पर पैमाइश व्यवस्था को शुरू किया था और इसी भूमि बंदोबस्त में इन्होंने राजस्व आधारित जनगणना भी शुरू करी थी और इसी भूमि बंदोबस्त में इन्होंने गूंठ या सदावर्त या आप कह सकते हैं कि भूमि पर जो कर लगता है उस कर पर भी इन्होंने एक कर लगाया था। इसी कारण ये भूमि बंदोबस्त हमारा काफी महत्वपूर्ण हो गया था। तो प्रश्न इंपोर्टेंट है कि विकेट का भूमि बंदोबस्त कब हुआ था, जिसके द्वारा घराटों पर सबसे पहले कर लगाए गए थे। अठारह सौ तिरसठ में विकेट के द्वारा भूमि बंदोबस्त किया गया था, जो कि नवा भूमि बंदोबस्त कहलाता है उत्तराखंड का। इनका पूरा नाम था जीसी विकेट। और अठारह सौ तिरसठ में इन्होंने क्या किया, नवा भूमि बंदोबस्त किया था, जिसे तीस साल बंदोबस्त के नाम से भी जाना जाता है। क्या? तीस साल बंदोबस्त के नाम से भी जाना जाता है। और इसी भूमि बंदोबस्त में इन्होंने क्या किया था, वास्तविक भूमि पर पैमाइश व्यवस्था को शुरू किया था। तो प्रश्न बन सकता है कि वास्तविक भूमि पर पैमाइश व्यवस्था को शुरू करने का श्रेय किसको जाता है? तो विकेट या बैकेट को जाता है। इसी प्रकार से कि राजस्व भूमि बंदोबस्त में राजस्व आधारित जनगणना शुरू करने का श्रेय किसे आता है? बैकेट या विकेट को ही जाता है। यहीं से एक और प्रश्न आता है कि गूंठ या सदावर्त भूमि बंदोबस्त कौन से भूमि बंदोबस्त को कहा जाता है? तो गूंठ या सदावर्त भूमि बंदोबस्त नवे भूमि बंदोबस्त को कहा जाता है, जो कि विकेट के द्वारा कराया गया था, और इसी भूमि बंदोबस्त को विकेट भूमि बंदोबस्त के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और ये गूंठ या सदावर्त भूमि क्या थी? जैसे कि जो भूमि पर कर लग रहा है उस पर भी एक कर लगा गया था, जिसे गूंठ या सदावर्त कहा जाता था। बाकी चीजें मैंने भूमि कर वाली वीडियो में बता रखा है, आप वहां पर देख सकते हैं। अगला और ग्यारहवां प्रश्न है हमारा कि पृथक आपदा प्रबंधन मंत्रालय गठित करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा था? तो पृथक आपदा प्रबंधन मंत्रालय गठित करने वाला देश का प्रथम राज्य था उत्तराखंड। और यह प्रश्न अभी हाल ही में फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम में भी पूछा जा चुका है। तो पृथक आपदा मंत्रालय गठित करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा था? उत्तराखंड। और उत्तराखंड के द्वारा अपना आपदा प्रबंधन मंत्रालय का गठन कब किया गया था? 2005 में। 2005 में ही उत्तराखंड ने अपना आपदा प्रबंधन मंत्रालय का गठन कर दिया था। इसी के लिए आपदा प्रबंधन मंत्रालय का गठन करने वाला देश का प्रथम राज्य कौन सा था? उत्तराखंड। अभी यह प्रश्न पूछा गया, आगे पूछा जाता है कि उत्तराखंड ने अपना आपदा प्रबंधन मंत्रालय का गठन कब किया या उत्तराखंड आपदा प्रबंधन मंत्रालय का गठन कब हुआ? तो 2005 में इसका गठन हुआ था, ठीक है। अब यही से हमारा एक और प्रश्न आता है कि राष्ट्रीय क्या राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम कब बनाया गया? तो राष्ट्र राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 में बनाया गया था। और जैसे ही यह अधिनियम बना तो उत्तराखंड हमारा देश का पहला ऐसा राज्य बन गया जिसने अपना मंत्रालय बना दिया आपदा प्रबंधन का। इसी के इसी जो हमारा जो, जो आपदा राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम था 2005 के, इसी के तहत इसने किया गया यहाँ पे आपदा प्रबंधन मंत्रालय का गठन कर दिया। 2005 में एनडी तिवारी जी की सरकार थी और प्रथम निर्वाचित सरकार थी उत्तराखंड के इतिहास की। इसके बाद में यहां से प्रश्न तो बन गया कि उत्तराखंड में आपदा प्रबंधन मंत्रालय का गठन 2005 में ही हो गया था, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम भी 2005 में आया। लेकिन यहां से एक प्रश्न और आता है कि राष्ट्रीय आपदा जो प्रबंधन प्राधिकरण या हम कहें राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम को कब लागू किया गया या राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की स्थापना कब की गई, तो ये की गई 27 सितंबर 2006 को। तो ये प्रश्न सेंट्रल लेवल के एग्जाम में पूछा चुका है कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण की स्थापना कब की गई, 27 सितंबर 2006 को इसकी स्थापना की गई थी। देखिए दोस्तों, उत्तराखंड के इतिहास में या उत्तराखंड के किसी भी एग्जाम में आपको आपदाओं से प्रश्न जरूर देखने को मिलेंगे, क्योंकि उत्तराखंड आपको बताइए आपदाओं की दृष्टि से काफी संवेदनशील एक राज्य है, पहाड़ी राज्य है, पर्वतीय राज्य है, जिस कारण यहाँ पर आपदाओं के घटनाएं भी काफी होती रहती है। तो आपको इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में सॉल्व आउट करने पड़ेंगे, ठीक है। अब यहीं से आता है कि उत्तराखंड ने अपने आपदा प्रबंधन मंत्रालय का गठन 2005 में किया, ठीक है, ये तो आप सभी लोगों को पता है। अब यहीं से एक और प्रश्न आता है हमारा कि एसडीआरएफ, ये भी एग्जाम में पूछा गया उत्तराखंड में एसडीआरएफ का गठन कब हुआ। लेकिन एसडीआरएफ से आपको इसकी फुल फॉर्म याद रहनी चाहिए। इसकी फुल फॉर्म क्या है? State disaster response force. Response force. Police के कुछ हमारे मित्र होते हैं या पुलिस मित्र, उनके द्वारा ही एसडीआरएफ में वो आपदा प्रबंधन का कार्य करते हैं। कहीं पर भी कोई आपदा आती है तो एसडीआरएफ के द्वारा वहां पर राहत बचाव कार्य भी किया जाता है। और अगर हिंदी में अगर इसकी फुल फॉर्म की बात करेंगे, एसडीआरएफ यानी कि स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स, यानी कि विशेषीकृत राज्य आपदा आपदा प्रतिक्रिया बल। तो प्रश्न आपसे अगर पूछा जाता है कि उत्तराखंड में एसडीआरएफ का गठन कब हुआ था, तो पांच अगस्त 2013 को उत्तराखंड में एसडीआरएफ का गठन हुआ था। आपदा प्रबंधन मंत्रालय 2005 में बना था, लेकिन एसडीआरएफ का गठन कब हुआ था? ये हुआ था 5 अगस्त 2013 को। और विजय बहुगुणा इस टाइम पे क्या थे? मुख्यमंत्री थे। और एसडीआरएफ तो आपको याद आ जाएगा अगर आपसे एग्जाम में पूछ दे कि उत्तराखंड में विशेषीकृत राज्य आपदा प्रतिक्रिया बल का स्थापना कब हुई थी, तो ये भी 5 अगस्त 2013 को ही थी। तो आपको सिर्फ ये शॉर्टकट याद नहीं करना, आपको इसकी फुल फॉर्म भी याद करनी है, स्टेट डिजास्टर रिस्पॉन्स फोर्स या विशेषीकृत राज्य आपदा प्रतिक्रिया बल की स्थापना कब हुई थी? 5 अगस्त 2013 को हुई थी। और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम कब आया था? 2005 में। उसी टाइम पे उत्तराखंड में आपदा प्रबंधन मंत्रालय का गठन हो गया था। और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण कब आया था? यह आया था या कब से लागू हुआ था? तो 27 सितंबर 2006 से इसे लागू कर दिया गया था। और प्रीवियस वीडियो में आप लोगों का एक डाउट था दोस्तों उत्तराखंड की सबसे ऊंची ताल, तो शायद मैंने आपको, आपको देवरिया ताल कराया था, बहुत बहुत सारी किताबों में देवरिया ताल भी दिया गया, लेकिन आप उसे सही करके देवताल कर लीजिएगा, क्योंकि देवताल वैसे मैक्सिममली उत्तराखंड की सबसे ऊंचाई पर स्थित ताल है और देवताल ऑप्शन में नहीं होगा तो आप फिर सतोबद्ध ताल भी कर सकते हैं। वैसे इस प्रकार के प्रश्न एग्जाम में कम ही पूछे जाएंगे, ठीक है। तो देवताल या सतो, सतोबद्ध ताल आप इसको दोनों कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी आज का आपका होमवर्क का क्वेश्चन है कि उत्तराखंड राज्य फिल्म नीति की घोषणा कब की गई थी? तो उत्तराखंड राज्य फिल्म नीति की घोषणा 2001, 2003, 2015 या इसमें से कोई नहीं। तो आपको इसका कमेंट बॉक्स में रिप्लाई जरूर देना है दोस्तों। और आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी जरूर बतानी है, और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो चैनल को लाइक जरूर करें, कमेंट में हमारा रिस्पॉन्स जरूर बताएं और नोट्स दोस्तों जरूर बनाते हुए चलें। इसी के साथ साथ में अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट पर जाकर भी देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you, thanks for watching video, see you next time.